9.4. सजीवोंनी लाक्षन इकताव Characteristics of Organisms आपणे विविद विस्तारोंनी मुलाकात लेधी अने घणी वनस्पती तथा प्राणियोंनी चर्जा करी प्रवती एक मां आपणे विविद विस्तारों मां जोवा मुलती वस्तुवों, वनस्पतीयों अने प्राणियोंनी यादी करी थोड़े वार अटकी ने आपणी यादी मां रहेला उदाहरणों मां कितला सजीव छे ते विशे विचारिये तो चालो, जंगल मां थी मडिया आपता उदाहरणों नी बात करिये ब्रुक्षो, बेलाओ, नाना मुटा प्राणियों, पक्षियों, साप, जन्तुओ, खडको, माटी, पाणी, हवा, सुका पांगड़ा, ब्रुत प्राणियों, बिलाडीना, टोप, एटली कि मश्रूम्स, अने शेवार, जेने मुस्त कहवाई छे ए जंगल मा रहे दी वस्तोना थोड़ा उदाहरणों छे हवे आमादी कितला सजीव छे? तोके जे जीवन्त होईते सजीव छे, जे तमारे अलग पाड़वाना छे हाल मा तमारी आसपास देखाती वस्तु ओमा कितली सजीव छे औने कितली निर्जिव जूती छे ते विशेवी जारो हवे अत्यारे आपने आपनी आजु बाजु जे पन वस्तु हो छे तेमा थी कहवानों छे कितली सजीव छे औने कितली निर्जिव छे कितला किस्साओं मा आपणा माटेते जानवू सरण छे जेम कि आपना घर मा रहेली खुर्षी टेबल जेवी मस्त्पू जीवन ते न थी एडवर्ड लियर द्वारा लखायली कविता तंतन मुर्खता ने पहली वाची रही हती अहिए कवितानों भावानू वाद आपेलो छे ते जो इशू आपने टेबल ए खुर्षी ने कीधी एक वाद कि आनी तने काई थोड़ी छे जान गर्मी मा ताप केरो छे बस संताप ने पगना जीरानी तो शू करू वाद थयो थोड़ी जो आपनी बे मारी लटार तो नानी मुटी कईक वातो बेथाई खुल्ले हवानी मडे मोंगी सवगाद एम टेबले मांडी वाद खुर्षी संगाद खुर्षी ए अकड़ाई ने वार्यो जवाब आपना जेवाथी तो केमे जलाई मुरख जेवो तो आम शाने अकड़ाई जाने छे डगलू नहीं एकेई मंडाई निसासो नाखी पछी टेबल जिल्लाई कि कोशिश करवामा शूतारू छे जाई सर्खा छे पाया आपन बेई नी पास शुकाम ना बेबे पक्ती चलाई हवे पहली याने बूजो ने कविता खुबज हास्यस बदलागी कारण के ते वो जाने छे कि खुर्षी अने टेबल ये जीवनत न थी कि ते वात करी शके चाली शके अथवा सामने रेते आपने सामनों करता होई ते वी मुश्किलियों नों सामनों पर करी शके हवे आपने बदा ना जीवन गाकईक निक एक मुश्किल यावती जोए छे जेनों आपने सामनों करता होई छे तो ए वी मुश्किलियों सामनों टेबल अंडे खुर्षी थोरी करी शके बरो बर हवे आपने जानिये छिए कि खुर्षी, टेबल, पत्थर के सिक्को सजीव ना थी तेज रीते आपने एपन जानिये छिए कि आपने तथा दुनियाना तमाम लोको सजीव छे आपने आपने आसपास एकदम सजीव होई तेवा कूत्रा, बिलाडी, वानारो, खिसकोलियो, कीटको, तथा बीजा केटलाई प्राणियो जोईये छिए वरबत आपने एज़ेजियल जोता जोईये छिए, आजुबाजु दरेक आप्रकारना प्राणी जोईला जाशे कोई वस्तों सजीव छे, ते आपने कई दीते जानी शक्ये, तोकि घणी वार ए नकी करवू अगुरू होई छे आपने एवू कहवा हमा आवे छे कि वरबत सजीव छे, परन्तु ते वो कूत्रा के कबुतरनी माफक हलत जलन करता देखाती नथी आपने जोई आपने कद मां वधार हो थाये छे, पण जो पची घणी वार आकाश मा रहेला वादर्नों कद पण वधतु होई एवु जणाये छे, शुँ एनों मत्रब एथ हयो के वादरा सजीव छे, शुँ सजीव कोई सामांध्य लक्षणों धरावे छे, कि जे तेने निर्जिव्थी अलग बनावे छे, तमें पोते सजीव होवानों एक अदभूत उदाहरान छो, तमारामा एवु कईू लक्षण छे, कि जे तमने निर्जिव्थी जुधा तारवे छे, तमारी नोद पोती मा आवा किटलक लक्षणोंनी यादी बनावो, तमारी यादी जुवो तता मनस्पतियोंने प्राणियों मा पन जुवा मरता, आ यादी मान लक्षणोंने तेनी साथे सरखावो, आवाना किटलक लक्षणों कदाज, बद्धाज सजीवों मा सामांध्य जुवा मरताज होई छे। एक वनस्पती चे जेने खोराक जाते बनावी शके छे। जेरे आपने प्रधा प्राणियों पोतानों खोराक जाते बनावी शकता नथी। होई छे। तेमा थी आपने जे शक्ती उर्जा मरे छे। तेना थी आपना शरीर नों विकास थाई छे। सजीवोने आउर्जानी जरूर्यात एम नी अंदर चालती जेवी क्रियाओ माटे पण पड़े छे। बिजी अंदर शरीर माँ जेटली पण जेवी क्रियाओ चालती होई एमा खोराक माती जे पण आपने शक्ती उर्जा मरे छे तेना यूस थातों होई छे। बरोबर हवे आपने जो ये बीजू लक्षर शू बद्धा जे सजीवो विकास दर्शावे छे बद्धामा विकास थाई छे। शू चार वर्ष पहला तमारी पासे जे कपडा हता ते तमने हज्जू पन फिटिंग मा आवे छे। विद्यासे मित्रों याद करोग तमें जे चार वर्ष पहला कपडा पेरता हता ये तमें अत्यारे पेर शो तो शू तमने ते फिट थाशे तमने कंप्लेट ठाई रहे शे नई तमने नाना पडशे तमने हवे ते थता नथी खरू ने। आटला वर्षो मा तमें वधू उचा थाई ग्या छो इतला माटे एक अपड़ा तमने नथी थता तमें भले अनुभवता नहो पन तमारों विकास दरेक समय थत्तोज होई छे अने थोडा वर्षो मा तमें पुक्त बनी जशो मोटा थाई जशो हवे तमें जे आकरुतीमा जोई रहा छो कि बाड़क मोटू थाई ने पुक्त बने छे केवी रिते पहला ते नानु हतु अने ते एकडम मोटू पुक्त ब्यक्ती बनी गियो छे प्राणियो ना बच्चा पण पुक्त बने छे तमें कुत्रा ना गलुडिया ने पुक्त थता जोया जाशे के केवी गलुडियू नानु होई छे ने बचिछलने मोटू कुत्रो बनी जाये छे तो आ रिते तेमा विकास थतो होई छे इंडा माथी निकणेलू पीलू एटले कि मर्गी नू बच्चू विकास पामी मर्गी के कुक्डो बने छे तमें आक्रूती मा जोय शको छो के मर्गी नू बच्चू केवी रीते पुक्त बनी ने मोट्टी मर्गी बनी गए छे वनस्पती नू पण विकास थाए छे तो विद्यार्थे मित्रो तमने आ ख्याल होई तो वनस्पती पण विकास पामी चे कारण कि आपने तेने सजीवज कहिए छे एतला माटे सजीव कहिए छे कारण कि तेमा पण विकास आपणे जोई शक्ये छे तमारी आज़वाजो जुवँ औने चोक्कस प्रकार्णी वनस्पती नू अवलोकन करो जिरी तमने जानवा मर्शे कि वनस्पती मापण धिरे धिरे विकास थतो होई छे कितलीक खुबज नानी अने 12 छोट जेवी छे जियारे कितलीक विक्सीचे तमे आवाजोई शक्यों कि कितलीक 38 नानी छे 12 छोट जेवी जियारे आ कितलू मोटू जाड छे बरोबर जियारे केटलीक विक्सित छे तेवों दरेक विकास ना विवित तबक्कामा होई शके छे ए वनस्पतियोंने थोड़ा दिवस कि अठवाणिया बाद जुओ तमे जियारे कोई छोड उगाड़ो छो तो एने तमें दिरे दिरे खातर पाणी आपी ने तमें मैना पची जोओ तो एमा विकास थहलो तमने 9 धाशे तमें अवलूकन कर शो तो तमने खबर पढ़शे कि हाँ वनस्पतिनों विकास थहलो जे ए वनस्पतिने थोड़ा दिवसके अठवाडिया बाद जोता तमे नौध शों कि तेमा थे केटली कदमा बधी गई छे दरेक सजीव मां विकास ए एक सावान्य बाबत छे दरेक सजीव जे पन सजीव हशे एनी अंदर विकास थवो एक नौर्मल वाद छे आपने जोईशू तरीजू लक्षण शों दरेक सजीव श्वाशन करे छे विद्यासी मित्रोष्यों आपने श्वास लीधा वगर जीवी शक्ये छीए नई, अब्विजली नोट तमें बद्धा मनें एमज केशो ना में ना जीवी शक्ये बरोबर ज्यारे आपने श्वास लईये छी त्यारे बहार नी हवा शरीन नी अंदर दाखल थाई छे, तमें जोईशको छोवा मां के बहार नी हवा अंदर दाखल थाई रही छे, ज्यारे आपने श्वास बहार काडिये छी, त्यारे आपने शरीन नी अंदर नी हवा बहार नी कड़े छे, हवे श्वासो श्वास ए भाग छे, श्वाज माँ आपणे श्वास मा लिदेला हवा माना थोड़ाक ओक्सीजनन उप्यूग आपनों शरीर करे छे, आपणे जे हवा श्वास तरीके लेता हो येढ़ ते आपने हवा माथी ओक्सीजन आपना शरीर यूस करतु होए प्रक्रिया मां उत्पन थायेलो कार्बन डायोकसाइड आपने बहार काडिये छे तमें जोई शको चो कि केवी निते ए ओक्सिजन नो यूस थाया आपची कार्बन डायोकसाइड बहार निकड़े छे विद्यारती मित्रो तमें गाय कुत्रा के बिलाडी मां थाती स्वशन क्रिया नी प्रक्रिया मनुष्यों मां थाती प्रक्रिया जेवीज होई छे एवु जोई उचे क्यारे कि आवा प्राणियों आराम करता होई त्यारे तेमा थी कोई एक नुँ अवलोकन करता तेमना पेट ना हलन चलन ने तमें जुवियू होई एउ तमें क्यारे नोंधियों छे के ए जियारे शांती थी एकदम शांती थी बेठा होई अन्य त्यारे ए दिरे दिरे श्वास श्वास नी क्रिया करता होई छे त्यारे आमनु पेट दिरे दिरे हलतु होई छे तो आ आपने श्वशन क्रिया जुवा मड़े छे एमनी अंदर अवे तेमना पेटना हलन चलन ने डोधता आ दिमू अवल हलन चलन दर्शावे छे कि तेवो श्वास लई रहा छे कि तेमना माँ श्वशन नी प्रक्रिया नॉर्मली जाली रही छे एव आपने जुवा मड़े छे दरेक सजीव माटे श्वशन जरूरी छे शरीरे लिधेला खोराक बाथी अंते श्वशनने लिधेज उर्जा मड़े छे अवे शरीर आपनों शरी छे ए खोराक तो लिये छे पण अंते ज्यां सुदी आपने ओक्सीजन नहीं मड़े त्यां सुदी आपने उर्जा मड़े शक्ती नथी पर अबर तो आ श्वशनने अंते श्वशनने लिधेज आपने उर्जा मणे छे वात बीनी मैं एटली कि वायू ओनी आपले ओक्सीजन अंदर आवे अने कार्बेन आपले नी प्रक्रिया कि जे श्वशननों ज एक भाग छे तेनी पद्धती कितलाक प्राणियो मां जूदी होई शक्ये छे. अबे कितली क्रिते अलग होई छे, श्वशननी क्रिया छे आप द्ध्वारा श्वास लईए छे यहने बहार काड़ी छे तो दधरेक मां एवी प्रक्रिया ना होई. कितलाक मां अलग होई? कोई प्राणि होई कि जेनी अंदर आश्वशनक्रि મળે છે તે નામાં નાક જેહુ કય હોતુ નથી તે ચાબણી દવારા શ્વસન કરે છે હવે વિદ્યાથી મિત્રો આપણે શીખ્યા તે બોજબ માચલીયો ચોઈ વડે પાણી માં અગળેલા ઉકસિજન નું યૂ સ્વશન કરે છે તમે જોજ છે ક્યારે વણસપતી ને સ્વશન કરતા વણસપતી માં સામાન્ય રીતે પરણો હવા અંદર લે છે અને ઓક્સિજન નો યૂજ કરે છે તેઓ હવામાં કાર્બન ડાયકસાય્ડ બહાર કાડે છે આપણે કાર્બન ડાય્કસાય્ડ નો યૂજ કરીને ઓકસિજન પાતવરણમાં બહાર કાડે છે અને એ ઓકસિજન નો યૂજ આપણે શવાસો શવાશની કરીયા માં કરીય છે બરોબત તો આ રીતે વનસપતી છે કાર્બન ડાયકસાય્ડ નો યૂજ કરીને ખૌરાક બનાવે અને ઓકસિજન બહાર કાડે છે વનસપતી દવારા ખૌરાક બનાવાની પ્રકરીયા ધરમ્યાન મુકત થતા ઓકસિજન નું પ્રમાણ શ્વાશન કરીયામાં વપરાતા ઓકસિજન કરતા ભધું હોય છે ઓકસિજન લેતી શવાસમાં એના કરતા ડબલ ગળોતો તે ઓકસિજન વાતાવરણમાં બુકત કરતી વણસપતી તેમનો ખ ખૌરાક બનાવી શકે નહી જ્યારે તેબનામાં દિવસ રાત સ્વશન થાય જે પટે શ્વશન ની કરીયા તો દિવશને ચાલુ જોઈ છે હવે આપણે જોઈએ એના પછીનું લક્ષણ શું દરેક સજીવ ઉતે જનાને પ્રતિચાર આપે છે વીદ્ય સીમીત્રો તમે ખુલા પગે ચાલતા હો ત્યારે પગમાં તેક્ષ્ન કાટો ભોકાઈ ત્યારે તમે તમે અને અચાનક તમારી આખો બં થઈ જશે અને તમે દુખાવો થશે આ રીતે તમે એનું વાગી હોય તો એના સામે તમે જ્યારે તમે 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 પસંદ ગીની કોઈ વાંગી જુઓ કે તેના વિશે વિચારો છો તમે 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 પાણી પૂરી દાબેલી પીજા તમે અત્યારેજ એનો ટેસ્ટ આઉશે તમે અચાનક એ ખાવાનું મંં થશે તમે તમે ત્યાં તાતકલીક દેખા શે નહી અચાનક તમે જવાડામાં જાઓ તો તમારી આખો બંદ થઈ જાશે તો હકીકતમાં જાશવી પ્રકાશ શે અનોકુળ ના થાય ત્યાં સોધી તમારી આખો આપ મેળે તેજ ઘળીએ બંદ થઈ જાય છે હવે આ દરેક પ્રકાર ના વસ્તુંમાં તમારો પ્રતિચાર એક મેઈન હશે કે તમારી આખો તરત આપ મેળે વાગ્ય હોય એ બધ્ધુ તમારે આસ્પાસના વાતવરણમાં બદલાવના ઉદાહરણ છે આપણે બધાજ આવા બદલાવને તાતકાલીક પ્રતિચાર આપીએ છીએ કે વિની તે આખો બંદ કરીને આપણી આસપાસના એવા બદલાવ જે આપણને પ્રતિચાર આપપા પ્રએરે છે તો તેને કહવાઈ છે ઉતેજના આખાસ યાદ રાકું આપણને એક માતને એમસી પ્રતલી બતાઓ સો તરા તેઓ કરશે બરોબર તો આ રિતનો તે પ્રતિચાર આપે છે શો ખારાકને જોતાજ તેમને અચા નકાજ કાર્ય શીલ થતા તમે જોયા છે ક્યારે તમે જોયો છે ક્યારે એ રીતે કુત્રાને આમ દૂર ભાગી જાએ છે તેવીજ રીતે જો રસોડાની લાઇટ મે રાત્રી ધરમ્યાન ચાલું કરવામામ આવે તો વનસ્પતી પણ ઉતેજ નાને પ્રતી ચાર આપે છે આથઈ આથઈ આપણા માણસો અને પ્રાણ્યોની બાદ કે તેઓ કોઈ વનસ્પતી પણ આરીતે ઉતેજ નાનો પ્રતી ચાર આપે છે કેટલીક વનસ્પતી ના પુષ્પ માત્ર રાત્રેજ ખિલ ને જો કોઈ અડકે તમે જોઈ શકો છો આ ફોટો માં કે વેરીતે લજા આમણીનું જે પાનળા છે એને આંગણી અડારતાની સાથેજ તી પણા બંધ થઈ જાઈ છે આ ફોટો માં પણા ખુલું હતુ અને આમાં અડતાની સાથેજ પણા બ વનસ પત્યું માં તેના વિશ્ય આપણેક પ્રવૂતી દભારા સમજીએ પ્રવૂતી ચાર દિવસ દરમ્યાન બારી માથી થોડી વાર માટે સૂર્ય પ્રકાશ દાખળ થતો હોય તેવા રૂમમાં બારી થી પ્રતી ભાવ આપે છે તેવો આપણે હી ફોટો દેખાળેલું છે તેયાં આપણે એક કુંડુ મુકવાનું છે તો એવીજ રેતે આ છોડ પણ ટટાર થશે જો તે ટટાર ઉગતો નં હોય તો તે જે દિશામાં વડે હોય તેનો દો છે સૂર્ય જે સાઇડ છે એ સાઇડ વડેલો છે આ છોડ હવે શૂતમને લાગે છે કી આ બાબત કોય ઉતેજ રાના પ્ર તરફ પ્રતિભાવ આપે છે હવે વણાસપતી ઉપર સૂર્ય ના પ્રકાશનું પ્રતિભાવ સારો એવો પડે છે એટલા